आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल से जल्द कीजे और बेल आइकन को हिट करना ना बूलिए ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहे थैंक यू अभी तक जो बेंकर सब्सक्राइब ब्रांच है आपके जो लो कॉलेज रोड एरेंडवाना में हैं यह अभी तक SSC बैंक और रेलिवे के बैचेस अपरेट करते थे जिसमें इंटर्विव बैचेस भी लिया करते थे हम लोग GD और जो आपका ग्रूप एक्सराइज का पाठ है वो लोग कंडग करते थे बट अब जो हम लोग कुछ सापरेट बैचेस भी अलग-अलग एक्जाम्स के लिए लॉंच करने जा रहे हैं और उन बैचेस में जो पैटर्न होगा उसके लिए मैं आपके एक अनांस्मेंट कर देता हूं कि अब जो नई क्लासेस हैं बैंकर से पहले कंपनी एक टेस्ट कंडग करती हैं CRT, Campus Recruitment Training जिसमें मैं लिए आपके तीन सब्जेक्ट होते हैं Math, English और Reasoning, ठीक है Math में जो पोर्षन होता है aptitude का, तो CRT के बैचेस होगी, CRT के बैचेस के साथ साथ जो aptitude classes होगी for MBA, CAT, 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 BAT और साथ में दो जो आपके एक्जाम है एक UPSC, C-SAT के लिए तयारी कराने जाएगा और दूसरा जो आपके स्टेट के एक्जाम है MBPSC, C-SAT, ठीक है तो ये new batches हैं जो वेंकर सेटा कोने ब्रांच स्टार्ट करने जा रहे हैं apart from the bank, SSC, railway, RBI and insurance तो आप इन बैचेस के लिए भी अपना registration करा सकते हैं और इन बैचे 7350-2AA-553 और location आपको मालूम ही है कि ये जो प्रांच है Law College Road एरणवाने में तो अगर आपको कोई inquiry करनी है तो inquiry number पे जो given होगा link में दे दिये जाएगा उस पर call के जे या फिर आप ब्रांच को भी विजिट कर सकते हैं ठीक है अब बात करते हैं हम आज के वीडियो की तो आज के वीडियो में हम लोग जो lecture suit करने जा रहे हैं वो GDP जो revised forecast जिये गए हैं उस पर हम लोग बात करने जा रहे हैं तो आप जानते हैं कि time to time जो various organizations हैं जैसे हम World Bank की बात करने जा हैं IMF, Asian Development Bank ठीक है या Moody's की हम बात करने जा हैं जो credit rating agencies है SBI, RBI तो ये time to time अपना एक जो इंडिया का GDP जो forecast है वो time to time publish करते रहते हैं तो अभी आप जानते हैं कि समय पूरा world economy जो है वो slowdown condition को face कर रहा है तो इंडिया में भी उसका impact है तो time to time जो GDP growth rate है वो increase ना होकर के decrease होता जा रहा है ठीक है तो जो various organizations ने अभी recently report दी ग जो हम GDP revised growth forecast करने जा रहे हैं यह याद रखीगा यह revised growth forecast है GDP revised growth forecast यह आपका जो हम लिखने जा रहे हैं 19 और 20 के लिए ठीक है तो सबसे पहले जो हम करने जाएंगे report वो moody's के point of view आप जानते हैं कि moody's जो है world का largest credit rating finance company है यह largest credit rating agency है जिसका जो headquarter है New York USA में है इसका headquarter याद रखेगा it is located into New York USA ठीक है अब इसका जो report है कि इंडिया का GDP growth forecast है upcoming year 2020 में क्या रहेगा तो सबसे पहली चीज तो यह है कि इसने बोला कि जो इंडिया का GDP growth rate है वो from economic condition is stable to अब किसकी ओर जा रहा है नेगेट हो तो सबसे पहले तो यह point है ठीक है कि जो इंडिया की economic condition है भारत क कि जो आर्थिक condition आर्थिक आर्थिक आर्थिवस्ता कि वो अब stable से ठेक है जो इस्थिर अवस्ता से अब यह नकारात्म कि यानि कि निगेटों की ओर जा रहे हैं दूसरा moody's ने 19 और 20 के लिए हमारा fiscal deficit भी उन्होंने रपरजेंट किया है कि जो हमारा budget deficit होगा वो भी उन्ह है कि यानि कि इंडिया 100 रोपे अगर करता है तो उस हर एक 100 रोपे पर 103.7 पैसे खर्च करने जाएगा ठीक है इसका मतलब यह होता है यानि कि अगर हमारा earning 100 रोपे है तो हम जो खर्च करने जाएंगे per 100 पर extra 3.7 पैसे खर्च करने जाएगे ठीक है अब ये तो moody's ने बोल वलाई 2019 को अगर आपको मालूम है कि जनरल बजेट रिप्रजेंट किया गया था तो उस बजेट में बूला गया कि जो इंडिया का 19 और 20 के लिए फिसकल डेफिचेट का हमने टारगेट रखा वो याद रखेगा that is 3.3% of GDP तो जो सरकार बोलती थी अभी जनरल बजेट में बुला गया निर्मला फाइनेस मिनिस्टर जो इस समय है उन्हों बुला कि जो अपकमिंग एर में भारत का आपका बजेट डेफिचेट होगा या फि एकनों में कंडिशन को ठीक है इस टेबल से किसमें बोला है कि यह निगेटर कोई और जा रही है अब दूसरे इनों ने कुछ ग्रोथ रेट भी रिकमंड किये हैं तो इनों ने बोला है मूरीज ने कि 2019 के लिए हमारा जो GDP ग्रोथ रेट रहेगा वो याद रखेगा 5.6% ठ दूसरा 2020 के लिए नों ने बोला जो रहेगा हमारा 6.6% और 2021 के लिए नों बोला कि हमारा जो GDP ग्रोथ रहेगा 6.7% ठीक है तो यह GDP जो revised growth forecast यह याद रखना है पहले तो जो economic condition है वो stable से निगेटर की और बोला deficit on one बोला 3.3 नहीं होगा 3.7 पहुंच आएगा और यह हमारे growth rate है GDP के जो revised growth forecast है तो आगेज आके condition कुछ better जरूर है कि हाँ इंडिया आगेज आकर के ठीक है definitely stable होगा पट फिलाल जो condition है वो stable से हमारे किसके और जारी नेगेटर तो यह जो recommendation हमने report लिखा तो moody's के point of view अब next ह सबसे पहला तो यह उन्होंने बोला कि हमारा जो 19 और 20 के लिए 2019 और 20 के लिए अगर देखा जाए तो जो GDP forecast होगा वो 6.1% हो 6.1% और अगर आपनी यही देखा हो तो यह जो same है similar given by RBI यह RBI में भी दिया गया था RBI की fourth by monthly policy तो यह जो अभी October में fourth by monthly monetary policy आये थी उसमें भी RBI ने जो इंडिया का GDP growth rate recommend किया था 6.1% और जो अभी SBI का economic research team है उसमें भी इंडिया का GDP growth rate है 19 और 20 के लिए 6.1% लेकिन हम बोला है कि जो SBI ने कि इंडिया का जो second quarter second quarter तो पहला quarter अगर हम बात करें तो आप जानते हैं कि अपरेल से आपका financial area start होता है तो अपरेल मार्च जो अपरेल हाँ मार्च और अपरेल माई जून तक आपका first quarter होगा second quarter में हम लोग कहां से count करेंगे जुलाइ अगस् और September ठीक है जो financial year शुरू होता है आपका अपरेल से तो अपरेल हो गया माई हो गया जुन first quarter तक और second हो गया जुलाई अगस्टेमबर तो इस quarter में जो GDP growth rate रहने वाला है यह उन्होंने बोला है कि कितना पहुंच जाएगा 6.2 तो यह बहुत ही कम GDP growth rate है sorry 4.2 इन्होंने बोल economic down condition है यह आप याद रखेगा second quarter का अगर RBI के point of view बोले तो उन्होंने दिया था first quarter ठीक है तो इन्होंने भी इसी तरीके से बोला था कि इंडिया का जो GDP growth rate रहेगा वो याद रखेगा यह उन्होंने बोला था how much 5% तो अगर RBI के point of view हम quarter की बात करें तो RBI का आप जानते है जो accounting year है वो शुरू होता है जोलाई से सरकार का जो सुरू होता है वो अपरेल से सुरू होता है ठीक है तो सरकार के point of view second quarter यहाँ पर माना जाएगा और RBI के point of view अगर हम यहाँ पर लेंगे तो first quarter मतलब जोलाई अगस्त और किसकी बात कर रहा है September यह RBI के point of view है क्योंकि RBI का जो accounting year होता है वो जोलाई से जून होता है और government के अगर हम बात करें तो April से March होता है ठीक है तो यह दो GDP growth rate है जो किसके द्वारा दिये गए Moody's के द्वारा और दूसरा किसके द्वारा SBI के द्वारा और बाकी आप इसके द्वारा जानते हैं ठीक है कि ADB ना already recommend किया था कि हम GDP forecast है और last में हम एक और company की बात कर लेते हैं जो एक और credit rating company है इंडिया की largest that is the crystal तो crystal ने जो बोला है कि 19 और 20 के लिए हमारा GDP growth rate रहेगा वो याद रखेगा 6.3% ठीक है तो पहले तो उन्होंने बोला था कि 7 होगा 7 के बाद फिर cut किया 6.9 किया उसके बाद फिर cut करके उन्ह और RBI के first quarter के point of view हम बात करेंगे तो कितना 5% और दूसरा moody's का जो statement आया moody का कि इंडिया का जो economic condition होगा वो stable से किसकी ओर जा रहा है negative के हो ठीक है तो ये worst condition होगी definitely ये slow economic down है और slow economic down में आप ये जानते ही है कि inflation rate आपका higher होता है और साथ में आपका unemployment growth rate भी higher होता है ठीक है तो ये जितने भी आपके GDP growth rate हैं जो various organization के गवारे recommend किये जाते हैं इन सबको आप एक साथ याद करिए लिकिन प्रास कीजिए कि जदा ज़्यदा आप इनको correlate करके याद करते रहें ठीक है और बाकि जो batches के बारे में मैंने बताया कि अगर आप कोई भी आपका friend है जो इस सम करके आपका test conduct करते हैं eligibility skill test उसके लिए अगर वो apply करना चाहता है तो आप उसको जरूर recommend किजिए कि ठीक है कि वो पुने प्रांच को join करें और query के लिए मैंने आपको number बोला हुआ है उस number पे आप call कर सकते है 7350-28-553. Thank you so much for watching this video.